नमस्कार मैकुंती MNS News लाइव में आपके साथ खबरों की और रुप करने से मैं नजर डालते हैं आज की हिटलाइन्स बर घातक शस्त रुलेकर घुम रहा आरोपी गरबतार सरकार क्यों तैकरे मंदीर का पुजारी आई अब खबरे देखते हैं विस्तार से अकोला में अकोल स्टाइंड चोग पर एक आरोपी हाथ में घातक शस्त लेकर घुम रहा है ऐसी जानकारी रामदास पेट पुलिस थाने को मिली आरोपी गवली पुआर निवासी पचीस वर्षियों शेक अयूब नादली वाले को पुलिस ने गिलपतार कर लिया पुलिस को गब्त जानकारी मिली कि एक युवग खातक शस्त लेकर अकोल स्टाइंड चोग पर किसी वार्दात को अंजाम देने के उद्दिस्न से गुम रहा है यह जानकारी मिलते ही उन्होंने परिसर में गस लगा रहे बीट मार्शल गोपाल जाधों को मामले की जाच करने के आदिश जिये वरिष्ट अधिकारी के निर्देश मिलते ही पुलिस कर्मचारे ने अपने सहयोगी के साथ जाल बिछा कर गवली पुरा निवासी 25 वर्षय शेक अयुग नादलेवाले को गिरपता कर लिया दूसरी कमर हरियाना के फरिदाबाद ने विश्वर हिंदु परिश्यत के कारेकारी अध्यक्ष आलोप कुमार ने कहा कि मंदीरों का प्रबंधन हिंदु समाज के हातों में छोड़ दिया जाना चाहिए सरकार क्यों तैकरे कि मंदीर का पुझारी कौन हो, पुझा कैसे हो हाला कि सरकार कानून विवस्ता के साथ साथ मंदीरों की सुरक्षा का ख्यार रक सकती है बैठक में दो अलग-अलग प्रस्ता पास किये गए, इनमें केंद सरकास ये मांग की गई कि राज्यों में मंदिरों, मठों और धार्मिक संस्थालों को सरकारे नियांत्रन से मुक्त किया जाए, अवय धर्म परिवर्तन पर रोक लगाई जाए तीसरी खमर वी धर्म की साथ जिलों में सी भंडारा में रविवार को एक भी नया कोरोना संक्रमिक नहीं मिला, जिले में अब केवल चार सक्रिय मरीज बचे हैं, वही छे अन्नी जिलों में बैसर संक्रमिक पाए गए अमरा अवती जिले में रविवार को कोरोना संक्रमन की 11 नय महामले सामने आए जबकि एक मरीज की वृत्य हो गई झाल